हेलो स्टूडेंट, मैं MAJID SIR। आज हम लोग JAC board के दसवीं क्लास के स्टूडेंट के लिए टर्म वन का हिंदी का सेट थ्री करेंगे। सेट थ्री को सोल्व करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने साइंस एसएसटी का भी सेट थ्री तक कर चुका हूँ, अपलोड कर दिया हूँ। जिसने अभी तक नहीं देखा वो वीडियो को देख लें और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए तब हिंदी का सेट थ्री सोल्व करते हैं। हिंदी का प्रश्न प्रश्न है, मानव जाति को महत्व देने में किसका योगदान है? तो मानव जाति को महत्व देने में विवेक और विचारों का महत्व है। तो इसका आंसर हो जाएगा वन का बी, एक का बी। दूसरा नंबर प्रश्न है, मनुष्य की श्रेष्ठता की नींव क्या है? तो मनुष्य की श्रेष्ठता की नींव सदाचार है। दो का आंसर सी। तीसरा का प्रश्न का आंसर होगा, प्रश्न है, विचारों की पूंजी में शामिल नहीं है। इसमें कौन से विचारों की पूंजी में शामिल नहीं है? तो ये उत्साह विचारों की पूंजी में शामिल नहीं है। मानव में पार्श्विक प्रवृत्तियाँ क्यों जागृत होती है? तो ये होती है कुविचारों के कारण। चार का आंसर होगा सी। सद्विचार का विलोम शब्द क्या होता है? सद्विचार का विलोम यानी उल्टा शब्द जो होता है वह दुर्विचार होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। फाइव का आंसर होगा बी। अगला प्रश्न सिक्स नंबर, सृजन के आकाश से क्या आशय है? सृजन के आकाश का आशय यहाँ है चिड़िया का नया घोंसला। सिक्स का आंसर होगा सी। चिड़िया अपना घोंसला क्या जोड़कर बनाती है? तो चिड़िया अपना घोंसला लकड़ी लकड़ी जोड़कर बनाती है। पहले देख लेते थोड़ा सा और क्या बताया गया है इसके बारे में। तीन का तीन का लाकर, तो इसका आंसर हो जाएगा लकड़ी नहीं होगा, सॉरी, इसका आंसर होगा तीन का तीन का लाकर। सात का आंसर हो जाएगा सी। आठ नंबर, मानव और दानव में क्या अंतर है? तो मानव और दानव आंसर होगा ए, मानव आंसू पोंछते हैं और दानव आंसू लाते हैं। आठ का आंसर हो जाएगा ए। नाश का विलोम क्या है? तो नाश का विलोम यानी उल्टा जो हो गया सृजन होता है, तो नाइन का हो जाएगा सी।
टेन नंबर प्रश्न, कविता का संदेश क्या है? तो कविता का संदेश है खुद मिट कर भी दूसरों का भला करना चाहिए। आंसर डी, टेन का आंसर डी। अब आते हैं सेक्शन ख में, यानी खंड ख में व्याकरण से जो रिलेटेड प्रश्न होते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न, चिड़िया आसमान आसमान में उड़ती है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो इस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। ग्यारह का आंसर बी। जिस वाक्य में कर्ता और क्रिया उपस्थित होते हैं किंतु कर्म ना हो, वो कौन सी क्रिया होती है? जिसमें अब पहले ध्यान दीजिएगा, प्रश्न क्या कर रहा है, वाक्य में कर्ता है और क्रिया उपस्थित है, उसका कर्म नहीं है, तो ये अकर्मक क्रिया होती है। अगर कर्म होता है तो सकर्मक क्रिया होती है, यानी मतलब कर्म के साथ। ठीक है, तो बारह का आंसर हो जाएगा ए। तेरह नंबर प्रश्न, उत्तर का अनेकार्थिक शब्द नहीं है, तो उत्तर का अनेकार्थिक शब्द इसमें दक्षिण दिशा नहीं है, यानी तेरह का आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि उत्तर को जवाब भी बोलते हैं, बाद का भी उत्तर होता है, और उत्तर दिशा को तो उत्तर बोलते ही हैं, सिर्फ दक्षिण दिशा को उत्तर नहीं कहा जा सकता, इसीलिए इसका अनेकार्थिक शब्द ये नहीं है। अगला प्रश्न चौदह नंबर, रात ही रात में विग्रह का समस्त पद क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ए, रातों रात। हम लोग बोलते हैं ना रातों रात बन गया कुछ। ये पंद्रह नंबर प्रश्न, जिस समास में पहला पद अव्यय और प्रधान होता है वह कौन सा समास होता है? तो पहला पद अव्यय, अव्यय वर्ड से स्टार्ट हुआ, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ए, अव्यय भाव समास। पंद्रह का आंसर होगा ए। सोलह नंबर प्रश्न, मिश्र वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य और एक शेष कौन सा उपवाक्य होता है? तो मिश्र वाक्य में एक प्रधान वाक्य होता है और जो दूसरा शेष उपवाक्य होता है वो आश्रित उपवाक्य होता है। तो आंसर हो जाएगा बी, सोलह का आंसर बी। सत्रह नंबर प्रश्न, राजा का महल राजमहल कौन सा समास है? तो राजा का महल, बीच में का लग रहा है, यह तत्पुरुष समास है। अगला प्रश्न अठारह नंबर, निम्न में से किस वाक्य में समुच्चय बोधक का प्रयोग हुआ है? समुच्चय बोधक मतलब दो वाक्य या उपवाक्य को जोड़ता है, तो इसमें हो गया मोहन और सोहन, ये जोड़ रहा है, घनिष्ठ मित्र हैं, तो इसका आंसर ए ही हो जाएगा। अठारह का आंसर ए। उन्नीस नंबर, बच्चे गीत गा रहे हैं, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो इसमें बच्चे ही गीत गा रहे हैं, इसीलिए कर्तृवाच्य होगा। उन्नीस का आंसर ए। मजदूरों के द्वारा पेड़ काटा जा रहा है, मजदूरों के द्वारा काटा जा रहा है, इसीलिए कर्मवाच्य होगा। बी का आंसर, बीस का आंसर बी। अगला प्रश्न, प्रस्तुत पद में किसके मन की बात मन में ही रह गई? तो यहाँ गोपियों की बात मन में ही रह गई। कृष्ण ने, बाईस नंबर प्रश्न, कृष्ण ने गोपियों के लिए कौन सा संदेश भिजवाया? तो कृष्ण ने गोपियों के लिए योग का संदेश भिजवाया। तो आंसर हो जाएगा बी, बाईस का आंसर बी। तेईस नंबर प्रश्न, कृष्ण के संदेश को सुनकर गोपी की स्थिति कैसी हो गई? तो ऐसी हो गई थी जैसे विरह की आग जल गई थी। विरह मतलब जुदाई की आग। तो तेईस का आंसर हो जाएगा बी। चौबीस नंबर प्रश्न, गोपियों के अनुसार कृष्ण ने कौन सी मर्यादा का उल्लंघन किया? तो गोपियों के अनुसार कृष्ण ने राजधर्म की मर्यादा का उल्लंघन किया। तो चौबीस का आंसर हो जाएगा डी। पच्चीस नंबर प्रश्न में उत्साह कविता किन अर्थों की ओर संकेत करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ललित कल्पना क्रांति चेतना के साथ नव निर्माण नव संचार की ओर। ये आंसर होगा पच्चीस का आंसर बी। जलजात का अर्थ क्या होता है? जलजात का अर्थ होता है जल से जन्मा हो, यानी कमल का फूल। आंसर हो जाएगा बी। छब्बीस का आंसर हो जाएगा बी। सत्ताईस नंबर प्रश्न, नागार्जुन ने फसल के लिए किन आवश्यक तत्वों की चर्चा की है? तो नागार्जुन ने जो कवि हैं फसल कविता के, उन्होंने नदियों का पानी, किसानों का मेहनत और मिट्टी का गुण धर्म और सूर्य की किरणों सभी को माना है आवश्यक तत्व। इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी सत्ताईस का आंसर हो जाएगा डी। अट्ठाईस नंबर प्रश्न, कितने साल तक हलदार साहब काम के सिलसिले में उस कस्बे से गुजरते रहे? तो इसका आंसर होगा ए, दो साल तक। अगला प्रश्न बत्तीस नंबर जो गद्यांश से है, प्रस्तुत गद्यांश किस कहानी से लिया गया है? तो ये नेताजी का चश्मा से लिया गया है। इसका आंसर हो जाएगा बी। उनतीस का आंसर बी। तीस नंबर, हालदार साहब कितने दिनों बाद कस्बे से गुजरे? तो वे पंद्रह दिनों के बाद गुजरते थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तीस का आंसर डी। इकतीस नंबर प्रश्न, कस्बे के चौराहे पर किसकी प्रतिमा लगी हुई थी? तो कस्बे की चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगी हुई थी। इकतीस का आंसर होगा ए। बत्तीस नंबर प्रश्न, हलदार साहब को क्यों लगा कि अब मूर्ति पर चश्मा नहीं होगा? तो हलदार साहब को इसलिए लगा था क्योंकि कैप्टन मर गया था। अब उसे लगा कि अब कोई है नहीं ऐसा व्यक्ति जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो प्रतिमा थी उस पर चश्मा लगा सके, इसीलिए वो आंसर हो जाएगा बत्तीस का बी, क्योंकि कैप्टन मर गया।
तैंतीस नंबर प्रश्न, बाल गोविंद भगत ने बेटे की क्रियाक्रम में किससे आग दिलाई? तो बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की क्रियाक्रम में अपनी पतोहू से आग दिलाई। इसका आंसर हो जाएगा सी। तैंतीस का आंसर सी। चौंतीस नंबर प्रश्न, बाल गोविंद भगत पाठ के आधार पर बताइए कि श्रम बिंदु का क्या अर्थ है। तो बाल गोविंद भगत जब पाठ पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि श्रम बिंदु जो है वो पसीना को कहा गया है। तो चौंतीस का आंसर हो जाएगा ए। पैंतीस नंबर प्रश्न, तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा पंक्तियाँ किस कहानी से ली गई है? तो यह कहानी भी बाल गोविंद भगत से ही ली गई है। ये पंक्तियाँ कहाँ से ली गई है? बाल गोविंद भगत से। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। पैंतीस का आंसर सी। छत्तीस नंबर प्रश्न, बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष कब देखा गया? तो ये तब देखा गया था जब उनका इकलौता बेटा मर गया, यानी आंसर हो जाएगा बी। छत्तीस का आंसर बी। अगला प्रश्न, प्रस्तुत अंश किस कहानी से ली गई है? इसमें माता का आंचल से। सैंतीस का आंसर होगा ए, माता का आंचल, क्योंकि ये सिर्फ कृतिका से एक ही चैप्टर तो आ रहा है माता का आंचल से, ज़्यादा उसका उसी से रिलेटेड क्वेश्चन देगा। उसमें साना साना हाथ जोड़ी, जोच पंचम की नाक मैं क्यों लिखता हूँ, ये सब तो चैप्टर आ ही नहीं रहा है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी नहीं देगा। तो इसका आंसर माता का आंचल है। अड़तीस नंबर प्रश्न, लेखक की माँ ने लेखक के घाव पर क्या पीस कर लगाई? तो हल्दी पीस कर लगाया जाता है घाव वगैरह में। तो अड़तीस का आंसर हो जाएगा ए। वैसे, वैसे भी इसको पढ़ लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा, यहाँ लिखा हुआ देखिए हल्दी, हल्दी पीस कर लगा गया है, तो इसमें दिया हुआ सब। लेखक कहाँ डर के छिप रहे थे? तो लेखक बच्चे थे उसमें, अब बच्चा जब डर के छिपता है कहाँ डरता है, डर के कहाँ छिपता है? माता के आंचल में, जो चैप्टर का नाम भी है, तो होगा मैया के आंचल में। मैया माँ को कहा जाता है, इसीलिए उनचालीस का ए, मैया के आंचल में। चालीस नंबर प्रश्न, माता के आंचल में लेखक को क्या मिला? तो माता के आंचल में लोगों को प्रेम और शांति मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, चालीस का आंसर ए। इस तरह से आज हम लोगों ने हिंदी का सेट थ्री भी कंप्लीट कर लिया। बढ़िया से प्रैक्टिस करें ताकि अच्छे से अच्छे नंबर आपके आ सके। अगला वीडियो जल्दी डालूंगा, तब तक के लिए गुड बाय।